उधारन तीन सिद्ध कीजिये की कॉस ए बटा एक रिण टैन ए धन साइन ए बटा एक रिण कॉट ए बराबर साइन ए धन कॉस ए यह में सिद्ध करना है हल बायापक्ष पहले हम लेते हैं बायापक्ष में हमारे पास है कॉस ए बटा एक रिण टैने की स्थान पर हम लिख सकते हैं साइन ए बटा कॉस ए धन साइन ए बटा एक रिण कॉट के स्थान पर हम लिखेंगे कॉस ए बटा साइन होता है क्योंकि यहां पर हम जानते है कौस टैने का मान साइने बटा कौसे होता है और कौटे का मान जो होता है टैन का व्यूत करम होता है कौसे बटा साइने बराबर यह कौसे के स्थान पर हमने कौसे लिखा नीचे में हर में हम एक रिन कौसे एक रिन साइने बटा कॉसे है तो हम यहाँ पे लगुत्तम निकालेंगे एक को एक बटा एक लेंगे तो लगुत्तम हमारा कॉसे आ जाएंगा तो यहाँ पे हम इसको जब करेंगे तो कॉस ए रिन साइने और यह जो बटा कॉसे आएंगा लगुत्तम इसको हम भाग को गुणा में करेंगे तो ये गुणा कौसे हो जाएंगा धन उसी तरह से हमें साइने अंश में और हर में फिर लगुत्तम निकालेंगे हम एक बटा एक एक और साइने का लगुत्तम साइने आएंगा और जब हम इसको साइने को एक से भाग देंगे तो साइने और फिर इसे गुणा करेंगे तो sin a रिण कॉस a प्राप्त होंगा और बटा sign a जो है जो भाग वाले चीज़ है इसको हम क्या करेंगे गुणा में बदलेंगे तो इसका व्योद्क्रम हो जाएंगा और यह sign a ऊबर चले जाएंगा अंच में तो गुणा साइन ए इस तरह से बराबर हमें प्राप्त होंगा कॉस की घात दो ए बटा कॉसे रिन साइने उसी तरह से हम यहां पर देखेंगे कि कॉसे रिन साइने हर में है और यहां साइने रिन कॉसे है तो हम कहीं इसको कॉसे रिन साइने लिखना है इसको हम को साइने रिन कौसे को तो हम यहां पर रिन चिन का उभहनिश निकालेंगे तो यह धन चिन जो है वो रिन बद में परिवर्तित हो जाएंगा और यह जो हो जाएंगा हमारे पास कौसे रिन साइने हो जाएंगा क्योंकि चिन हमने रिन एक जो है उभहनिश निकाला है तो कौस रिन कौसे जो है धन कौसे हो जाएंगा और रिन साइने और उपर में अंच में हमारे पास साइन की घात दो यह है इसका हम जब लगुत्तम निकालेंगे तो यह लगुत्तम हमें प्राप्त होता होगा कौसे रिन साइने और क्योंकि दोनों पदों का हर एक ही है तो हमें प्राप्त होगा कौस की घात दो ए रिन साइन की घात दो ए या इसे हम लिख सकते हैं एक कॉस की घाद दो A रिन साइन की घाद दो A को हम लिख सकते को हम A का वर्ग रिन B का वर्ग लेंगे तो इसमें सरस्वमी का प्रयोग करेंगे कि A वर्ग रिन B वर्ग बराबर A धन B A रिन B तो इसे हम लिख सकते हैं कौस A अरिन साइन A और कौस A धन साइन A बटा कौस A रिन साइन ए तो कौस A, रिन साइन A और हमारे पास जो हर में कौस A, रिन साइन A प्राप्थ होँ दूसरा कोश्टक के अंदरमें साइने पहले हम साइने लिख लेंगे धन कौसे क्योंकि हमें सिद्र करना साइने प्राप्टुवा साइने धन कॉसे हमारा बयापक्ष है यहां पर हमारे पास साइने धन कॉसे है दायापक्ष इस तरह से हमें प्राप्टुवा साइने धन कॉसे दायापक्ष तो यह हमारा दायापक्ष प्राप्टुवा